प्रेगनेंसी तो हो गई। अब सबसे पहला सवाल क्या आता है, जैसे ही पाँचवें छठे महीने में जाते हैं, क्या मेरी नॉर्मल डिलीवरी होगी? अब आप डॉक्टर्स बदलना शुरू करते हैं। इस पे मैं पहले भी एक वीडियो बना चुकी हूँ आपको बताने के लिए कि एक्चुअली में लेबर रूम में क्या होता है, एक्चुअली में सब कुछ नॉर्मल होते होते कैसे बच्चा अटक जाता है और आपको डॉक्टर बाहर आके बोलते हैं भाई नॉर्मल नहीं हो रहा है। ये वीडियो आज हम नहीं बनाएंगे, आज हम ये नहीं, बात नहीं करेंगे। आज हम ये बात करेंगे कि आप ऐसा क्या कर सकते हैं पॉजिटिव थिंकिंग के साथ साथ और कुछ जो आप गलतियां करते हैं जिसकी वजह से आप अच्छी खासी नॉर्मल डिलीवरीज में, अ, की जगह सिजेरियन में लैंड अप हो जाते हैं। तो आज मैं डॉक्टर सोनल परिहार आपको ये पॉइंट्स बताने वाली हूँ जो मैंने अपने 22 साल की प्रैक्टिस में एक्सपीरियंस करा है और पेशेंट्स को समझाती भी हूँ। कुछ समझते हैं, कुछ नहीं समझते, बट मेरा काम है समझाना। ओके, सबसे पहली बात, जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो सबसे पहले तो एक पॉजिटिव एटीट्यूड लेके चलो कि मेरे को एक हेल्दी बच्चा पैदा करना है। आजकल कोई 10-10 15-15 बच्चे नहीं होते, आजकल एक फैमिली में एक दो मैक्सिमम तीन बच्चे होते हैं। मेरे को एक हेल्दी बच्चा चाहिए जिसका माइंड भी हेल्दी हो, जिसके, अ, अ, अंग भी हेल्दी हो और पूरी तरह से वो हष्ट-पुष्ट हो, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी से पैदा हो चाहे वो सिजेरियन से पैदा हो। आजकल सिजेरियन का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल गया है, not because कि डॉक्टर्स करते हैं बट because patients खुद भी चाहते हैं। बहुत से पेशेंट्स नॉर्मल डिलीवरी से डरते हैं क्योंकि उनको पेन सहन नहीं होता है। इसके बारे में मैं वीडियो बना चुकी हूँ कि एपिड्यूरल एनेस्थीसिया बहुत जगह अवेलेबल हो चुका है। और ज़्यादातर प्रॉब्लम क्या होती है कि घर में जो बड़ी बूढ़ी होती हैं वो अपना टाइम भूल चुकी होती हैं कि उन्होंने कैसे बच्चे पैदा करे। मैंने कई बार देखा है लेडीज़ आती हैं जिनके खुद के पाँच पाँच छः छः बच्चे हो चुके हैं, अब उनकी बेटी जब लेबर में जाती है या उनकी बहू जब लेबर में जाती है तो वो बहू के साथ रो रही होती है, बहू रो रही है वो भी रो रही है, अब वो डर रही है, रादर देन कि उसको तसल्ली दे कि भाई ये नॉर्मल प्रोसेस है, तुम अभी छोटी हो, तुम्हारा पहला बच्चा है, तुमको दर्द हो रहा है तो तुम चिल्ला रही हो, तुम्हारे बैक एक हो रहा है क्योंकि बच्चा नीचे आ रहा है, ये नॉर्मल है। तो अगर घर की बड़ी बूढ़ी, अ, लेडीज़ को समझाएं कि भाई डिलीवरी क्या होती है, क्यों हल्का सा पेन आके तेज पेन शुरू होता है, क्यों जब बच्चे का सिर नीचे आता है तो रेक्टम पे प्रेशर पड़ता है, बार बार पॉटी जैसा लगता है, बहुत तेज बैक एक होता है, ऐसा लगता है कुछ फंस गया अंदर। तो ये सारी चीज़ें अगर आप किताबें पढ़ेंगी, इंटरनेट से, अ, इंफॉर्मेशन निकाल के अपने आप को पूरी तरह से जागरूक रखेंगी तो आपको डिलीवरी में दिक्कत नहीं होगी। सेकेंड पॉइंट जो मैंने यहाँ इंडिया में नोटिस करा है, पार्टनर्स जो आपके हस्बैंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते। हम लोग जैसे मैं यूके में थी, मैंने वहाँ प्रैक्टिस करी तो हमारी एंटीनेटल क्लासेस होती थी। हम वहाँ पर क्लासेस में पेशेंट को हस्बैंड के साथ बुला के उनको एक्सरसाइज बताते थे, उनको बताते थे कैसे पेशेंट की केयर करनी है। नौ महीने में जो जो चेंजेस आ रहे हैं बॉडी में, आपकी बैक पूरी ऐसे पीछे हो जाती है, आपका गेट, आपका चलने का तरीका बदल जाता है, आपको कॉन्स्टिपेशन, आपको, अ, इरिटेशन, आपको गैस्ट्राइटिस, आपको फूड ऑल्टरेशंस, आपकी एपेटाइट ऑल्टरेशंस, इतनी सारी दिक्कत होती है। ये सारी चीज़ें अगर आपका पार्टनर समझेगा तो आप ज़्यादा अच्छा फील करेंगी, रादर देन कि आपकी मम्मी, आपकी बहन आपकी केयर करे। अगर आपका पार्टनर आपके साथ इन्वॉल्व होगा जो कि वुड बी फादर है तो आपको ज़्यादा अच्छा महसूस होगा, इमोशनली आप ज़्यादा अटैच रहेंगे अपने बच्चे और हस्बैंड से और शायद आपको नॉर्मल डिलीवरी में हेल्प करे।
बहुत से पार्टनर्स डिलीवरी रूम में आते हैं साथ में। इंडिया में ट्रेंड नहीं है, बाहर कंट्रीज़ में ट्रेंड है। वो अपनी वाइफ को पूरे 24 घंटे 48 घंटे हेल्प करते हैं पेन सहन करने में, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कराने में, उनको बिठा के स्क्वाटिंग पोजीशन में बिठाने में। जो पॉटी वाला तरीका होता है, इंडियन जो टॉयलेट होती है उसमें हम स्क्वाटिंग पोजीशन में बैठते हैं, वो बहुत अच्छा पोजीशन होता है पेल्विस को खोलने के लिए। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि मैंने देखा है इंडिया में थोड़ा सा कम होता है। तीसरी गलती जो आप लोग करते हैं, बार बार डॉक्टर चेंज करना, जिसको बोलते हैं ना विंडो शॉपिंग। इधर भी देख लें, इधर भी देख लें, इधर भी देख लें, इधर भी देख लें। मेरे पास पेशेंट्स आते हैं जिनके पास इतनी मोटी फाइल होती है, मेरे पास आएंगे नाइन्थ मंथ में, क्योंकि मैडम आपके बारे में सुना है आप नॉर्मल डिलीवरी कराती हैं इसलिए आपके पास आए। अब उनकी फाइल देखो तो शुरू के दो महीने शायद मुझे दिखाया होगा या किसी को दिखाया होगा, उसके बाद वो लगातार हमें हर महीने डॉक्टर्स चेंज करते रहे। किसी ने बोला उसकी नॉर्मल डिलीवरी हुई थी, किसी ने बोला इनके पास मत जाना, इन्होंने सिजेरियन किया था, किसी ने बोला ये तो डॉक्टर मिलती नहीं है, रात में आती नहीं है, इनके पास मत जाना। करते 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 वो छः सात डॉक्टर बदल लेते हैं। अब होता क्या है, किसी पे विश्वास नहीं बना, किसी भी नए डॉक्टर के पास जाओगे उसके लिए तो आप नया पेशेंट हो, आप पूरी फाइल लेके जाओगे, कितनी फाइल पढ़ पाएगा डॉक्टर, फिर आपकी वापस से सारी जांचें होंगी, आपका केस उसने शुरू से देखा नहीं है, जरा सा भी कुछ छोटा सा भी कॉम्प्लिकेशन हुआ तो डॉक्टर को लगेगा भाई हमारी गलती की वजह से या ये हमको गलत ना ठहराएं, इसलिए हो सकता है वो नॉर्मल की जगह आपका सिजेरियन कर दे। तो कहीं ना कहीं आपकी भी गलती रहती है। आप ट्रस्ट बना के एक अच्छा हॉस्पिटल, एक अच्छा डॉक्टर ढूंढिए। मैं ये नहीं कहती कि प्राइवेट प्रैक्टिस में ऐसा नहीं होता है, हो सकता है कहीं ना कहीं ऐसा कुछ हुआ हो कि आपको लगा हो कि जानबूझ के सिजेरियन कर दिया, बट आजकल ये नहीं होता है। कारण ये है कि आजकल डॉक्टर्स और पेशेंट्स दोनों बहुत स्मार्ट हैं। डॉक्टर्स को पता है कि कंसेंट लेनी है, लिखवाना है, पेशेंट को बताना है, और पेशेंट भी बहुत समझदार है। पेशेंट के अटेंडेंट्स पूरी बात समझ के फिर सिजेरियन के लिए साइन करते हैं। लेकिन उसके बावजूद मैंने देखा है पेशेंट्स आते हैं तीन साल बाद, पता नहीं ऑपरेशन कर दिया, क्यों कर दिया हमको पता नहीं। अभी भी ये हाल है। कारण ये है कि आप सुनना नहीं चाहते, आप समझना नहीं चाहते, या फिर आप उस समय साइन कर देते हैं, बाद में आपको गलत लगता है कि वो डॉक्टर ने गलत किया। तो कहीं ना कहीं आपकी जो विंडो शॉपिंग और हॉस्पिटल हॉपिंग की आदत है ना कि इधर से इधर, इधर से उधर, वो बिल्कुल ना करें। आप अपने ट्रस्ट का एक डॉक्टर पकड़ें और बिल्कुल उसी को नौ महीने दिखाएं। नेक्स्ट प्रॉब्लम जो मैंने देखी है, डॉक्टर के साथ एक अच्छे रिलेशंस बनाना। मानती हूँ डॉक्टर भी इंसान है, कभी ना कभी रूडली बोल देते हैं, तो आप डॉक्टर छोड़ के दूसरे डॉक्टर के पास पहुंच जाते हो। ऐसे नहीं करना है। आप अपने डॉक्टर से सारी बात डिस्कस करो। अगर आज डिस्कस नहीं हो पाई, नेक्स्ट टाइम डिस्कस करो। कभी ना कभी तो वो आपको समझाएंगे। आपके पास इन्फॉर्मेशन है, आपने पढ़ी है, ऑब्वियसली आप डॉक्टर नहीं हो, आपको आधी समझ में आई, आधी नहीं समझ में आई। डॉक्टर से बात करो, उनको पूछो कि मैडम मुझे कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, अभी आप अगर मेरे को एडमिट कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो, मेरे को इंड्यूस कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो। आपको यूट्यूब पे सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मेरे खुद के वीडियोस में मैंने बताया है कि हम कैसे इंड्यूस करते हैं, कितनी देर वेट करते हैं, कौन सी दवाइयाँ यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको पता होंगी और डॉक्टर के साथ आप पहली रहेंगे तो डॉक्टर भी आपको सब कुछ समझाएंगे। ठीक है, तो डॉक्टर के साथ अच्छे रिलेशंस बना के रखना और उनको अपनी सारी एक्सपेक्टेशंस बताना, तो डॉक्टर भी उसी के अकॉर्डिंग एक्ट करेंगे। Last but not the least, हमने सारी बातें इधर उधर की तो कर ली, साइकोलॉजी की बातें कर ली, बट जो एक्चुअल चीज़ काम आएगी वो है आपने क्या खाया, आपने क्या पिया, आपने कितनी दवाइयाँ ली, आपने अपना कितना ध्यान दिया, आपने कितने अच्छे से पानी पिया जिससे आपको डिहाइड्रेशन ना हो, आपने कितने अच्छे से न्यूट्रिटिव डाइट ली जिससे बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, आपने रेगुलरली चेकअप कराया, आपकी कोई भी प्रॉब्लम अगर होगी डॉक्टर ने उसको ठीक करने की कोशिश करी तो आपने सही टाइम पर उसका ट्रीटमेंट लेके वापस से चेकअप कराया। तो अगर आपके पास रेगुलर चेकअप्स होते रहेंगे, आपका वेट, आपका ब्लड प्रेशर मॉनिटर होता रहेगा, आप अपनी एक्सरसाइज लेवल थोड़ी एक्टिविटी बढ़ा के रखोगे जिससे आपको पेल्विक एक्सरसाइजेज में दिक्कत ना हो, पेल्विक पुशिंग में दिक्कत ना हो, साथ ही आप आपका स्ट्रेस लेवल कम रखोगे और नींद अच्छी लोगे। ये सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपको एक अच्छी माँ बनाने के लिए, आपको एक अच्छा पेशेंट बनाने के लिए और आपकी टॉलरेंस पावर को बढ़ाने के लिए। आप एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ हॉस्पिटल में जाओ, जो आपकी किस्मत में होगा, आपके बच्चे की किस्मत में होगा, वो होगा, लेकिन आप खुद पॉजिटिव एटीट्यूड से जाओ, सोच के जाओ मुझे हेल्दी बच्चा लेकर आना है, पूरी कोशिश करो नॉर्मल डिलीवरी की, जिससे लास्ट में थक कर आप रोने मत लग जाओ कि मुझे नॉर्मल डिलीवरी नहीं करानी, जो कि बड़ा कॉमन है। बहुत कम डॉक्टर्स ऐसे होंगे जो एक्चुअली वेट करके आपको मोटिवेट करके किसी तरह से नॉर्मल डिलीवरी करवाएंगे, वरना ज़्यादातर ये एक ह्यूमन बिहेवियर है। अगर पेशेंट चिल्ला रहा है, अटेंडेंट्स चिल्ला रहे हैं, तैयार नहीं है कोऑपरेट करने का, तो अल्टीमेटली डॉक्टर क्या करेगा, साइन करा के सिजेरियन कर देंगे। ठीक है, तो अगर आप खुद अपना एक स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड लेके जाएंगे और अपने आप को एकदम हेल्दी रखेंगे तो बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। So that's it guys, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। ये कुछ प्रैक्टिकल पॉइंट्स हैं जो मुझे लगा कि आप लोग कहीं ना कहीं गलत जाते हैं। ऑफकोर्स जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसको हम नहीं रोक सकते। बच्चा उल्टा है, बच्चा आड़ा है, तो टाइम से पहले पानी फूट गया या बच्चे ने पॉटी कर दी या बीपी हाई हो गया, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे हाथ में नहीं है। बट जो चीज़ आपके हाथ में है वो तो करो, कम से कम अपना स्ट्रेस लेवल कम रखो, पॉजिटिव रहो, अच्छे से खाओ, अच्छे से चेकअप कराओ और डॉक्टर से अच्छे रिलेशंस रखो, बार बार हॉस्पिटल मत चेंज करो, पार्टनर को पूरी तरह से इन्वॉल्व रखो, तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा और नॉर्मल डिलीवरी होने के पूरे चांसेस रहेंगे।